स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channels motivator Mithu में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 12th English syllabus के बारे में। तो आपको आज की इस वीडियो में फुल डिटेल के साथ समझाने वाला हूं, तो वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा, वरना आप नहीं समझ पाएंगे और आप इंग्लिश में ज़्यादा मार्क्स नहीं उठा पाएंगे। 100% अगर आप आज की इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो गारंटी है कि आप इंग्लिश में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स उठाने में आप कामयाब होंगे। सबसे ज़्यादा दोस्तों महत्वपूर्ण होता है किसी भी सब्जेक्ट का हमें सिलेबस जानना। अगर आप किसी भी चीज़ के सिलेबस के बारे में पूरा आपको जानकारी हो जाते हैं तो आप 100% मार्क्स उठा सकते हैं। तो कैसे सारी चीज़ आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको हम यहाँ पर देख लीजिए, आप लिख यहाँ पर हम लिखे हैं 12th English Syllabus, ठीक। चलिए हम आपको नीचे आके आपको हम बता रहे हैं। तो देखिए सबसे पहले दोस्तों आपको जब क्वेश्चंस मिलते हैं तो दो तरह के आपको मिलते हैं। सबसे पहले हम दोस्तों ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं, ठीक। ऑब्जेक्टिव ये दोस्तों बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं। आपको ऑब्जेक्टिव आपको अब आपको पता ही होंगे कि अब आपको हाँ 100 ऑब्जेक्टिव हो चुके हैं, यानी माने तो 50 का ही आपको जवाब देना है, लेकिन आपका दुगुना हो चुका है। मतलब आपको जवाब देना है कितने का, 50 का ही, लेकिन आपको विकल्प मिलेंगे 100, यानी कहने का मतलब एक पे एक फ्री। ठीक, समझ में आ रहा है आपको, एक पे एक फ्री। तो आपका जब ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चंस आएंगे तो आपको 100 क्वेश्चंस रहेंगे और उसमें आपको 50 मार्क्स का ही आंसर देना है। ठीक, ध्यान रहेंगे आपको सिर्फ और सिर्फ 50 का ही आंसर देना है। आपको अब बोलेंगे सर हमें आपको हमें कौन सा आंसर देना है, तो देख लीजिए आपको जो आपको लगे कि हाँ ये सही है तो आपको वही आंसर देना है। ठीक, अब बात आते हैं कि कितना स्टूडेंट क्या करते हैं कि 70 80 90 इतना बना लेते हैं। तो ध्यान रहे आप वैसा गलती ना करें। अगर आप मान लीजिए 100 लेकर, यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं, मान लीजिए आप 100 लेकर 10 तक बनाए, फिर आप 20 तक नहीं बनाए, ठीक, इतना दूर बनाए, यहाँ इतना तक नहीं बनाए, ध्यान रहे देखिए यहाँ तक 20 तक नहीं बनाए, और फिर आप यहाँ से देखिए फिर आप 30 से शुरू किए और 80 तक बना दिए।
ठीक, अगर आप 80 तक बनाए हैं, मान लीजिए आपका इधर का, इधर का, मान लीजिए आपका इधर का टोटल गलत हो चुका है 20 तक, और इधर का सही है 50 के 60 से के बाद भी आपका सही है 70 तक, तो आपका 100 से लेकर 50 तक ही काउंटिंग किया जाएगा। यानी कहने का मतलब 50 तो क्वेश्चंस आप जो शुरू के बनाए हैं वही आपका चेक होंगे। अगर लास्ट में 60-70 के बाद 50 के इक्यावनवा नंबर पे आपका सही भी है तो वो क्वेश्चंस आपका चेक ही नहीं होगा। ध्यान दें, इसलिए आपको वही क्वेश्चंस बनाना है जो आपके होते हैं सिर्फ और सिर्फ 50 ठो। चलिए अगला पॉइंट, अगला पॉइंट अब देखिए, आपको मान लीजिए कि बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आपके दिमाग में होंगे कि सर अब चलिए सब्जेक्टिव की बात करते हैं। चलिए सब्जेक्टिव की, तो सब्जेक्टिव आपको सबसे पहले सब्जेक्टिव में आपको आ जाते हैं यहाँ पर देखिए, तो सब्जेक्टिव जब आप बनाएंगे तो सबसे पहला क्वेश्चंस आपका पूछा जाएगा कि write an essay on any one of the following, यानी आपको 5 ठो दिए रहेंगे और उसमें आपको सिर्फ एक ठो का आंसर आपको लिखना है, जो कि 150 से 200 वर्ड में। इसके बाद आपको दूसरा नंबर के क्वेश्चंस में, इसके बाद दूसरा नंबर के आपके क्वेश्चंस में आपको, चलिए हम बता रहे हैं, दूसरा नंबर के क्वेश्चंस में आपको एक्सप्लेन दिया रहेगा, एक्सप्लेन, और तीसरा नंबर में भी आपको एक्सप्लेन रहेंगे। तो यहाँ पर आपको, यहाँ पर जो भी आपका कविता पूछा जाएगा, कविता का एक्सप्लेन करने, और यहाँ पर आपको कहानी का एक्सप्लेन करने, तो आप अच्छा से अपना दे दीजिएगा। अब ये कितना मार्क्स के क्वेश्चन पूछेंगे, तो ये आपका 4-4 मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं। चलिए अगला, अगला तीसरा नंबर का क्वेश्चन, तीसरा भी हो गया। चौथा पे हम चलते हैं। चौथा में आपसे राइट एप्लीकेशन पूछा जाता है, जो कि आपको 5 मार्क के क्वेश्चंस होते हैं और आपको इसे अच्छा से बनाना है, जो कि इसमें भी ऑप्शन रहते हैं, दो ठो रहते हैं और करके रहते हैं, आपको ये नहीं आता तो ये बना सकते हैं। चलिए अगला, अगला पांचवा, पांचवा, पांचवा देखिए, पांचवा आपसे 10 ठो क्वेश्चंस किए जाएंगे बुक से, क्वेश्चंस किए जाएंगे बुक से, और उस क्वेश्चंस में आपको सिर्फ और सिर्फ 5 का ही आंसर देना है। ध्यान दें, आपको 5 का ही आंसर देना है। चलिए अगला होते हैं छठा, छः, छः नंबर के क्वेश्चंस में आपसे छः नंबर का क्वेश्चंस में आपसे ए बी सी डी करके पूछे जाते हैं, ए बी सी डी और आपको ई एफ तक रहते हैं। एफ में से किसी भी आपको तीन का ही जवाब देना है, यानी छः इसमें भी हो गया, इसमें भी आपको तीन का ही जवाब देना है। तो तीन किसका किसका दे देंगे आप? देखिए अब हम आपको छः ठो छः जो है वो भी आपको बताते हैं। छः में पहला ए में रहते हैं आपको समरी, जो कि आपको कविता से रहते हैं, और दूसरा समरी रहते हैं बी में, वो रहते हैं आपके कहानी से। इतना तक हो गया। अब आप आपको आगे सी, सी होते हैं, सी में रहते हैं आपको इंग्लिश के बारे में देंगे लिखने के लिए कि आपको दे देंगे। इसमें भी तीन ठो क्वेश्चन होते हैं, सी नंबर के तीन ठो क्वेश्चन। इसमें पूछ देंगे आपसे कि write a note on Indian English, Indian English के बारे में पूछ सकते हैं, मॉडर्न इंग्लिश के बारे में पूछ सकते हैं। तो इस तरह से आपसे पूछे सकते हैं। इसके बाद डी में क्या रहते हैं, तो डी में आपसे ये पूछ देंगे मैच दी फॉलोइंग, जो कि सबसे आसान होता है और बहुत अच्छा होता है, आप आराम से बना सकते हैं। चलिए अगला ई, ई में क्या रहते हैं, तो ई में आपका ट्रांसलेशन रहते हैं, ठीक, आपका ट्रांसलेशन रहते हैं और ई भी आपको आराम से बन जाएंगे। चलिए अगला ई भी बन जाएंगे। इसके बाद एफ, एफ में आपसे वही मैच दी फॉलोइंग देंगे, जो कि सबसे आसान होता है। तो मैच दी फॉलोइंग हम दो ठो बोले तो एक ठो रहते हैं कविता से ध्यान रहे और एक ठो रहते हैं कहानी से, तो दोनों बहुत आसान है, आपको सिर्फ राइटर का नाम याद करना है। ठीक, अगला अगला आते हैं छः नंबर तक हो गया सतवां क्वेश्चन। सतवां क्वेश्चन में रीड पैसेज रहते हैं और उसका आपको जवाब देना रहता है। ठीक, और इस तरह से आप सातों क्वेश्चंस आराम से बना सकते हैं। उम्मीद है इस वीडियो में मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दिया हूँ, और जो भी छूटा हुआ है आप कमेंट कीजिएगा और इस रिलेटेड वीडियो बना देंगे। ठीक, तो चलिए वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियोज में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।